नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Cric Akash। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, पिछले करीब दो साल से टीम इंडिया से बाहर चल रहे भारतीय सलामी बल्लेबाज Gautam gambhir ने मंगलवार को cricket के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी। वर्ष 2003 में अंतर्राष्ट्रीय cricket में पदार्पण करने वाले सैंतीस वर्षीय गौतम ने ट्वीट कर अपने इस फैसले की जानकारी दी। उन्होंने ट्वीट में लिखा, सबसे कठिन फैसले अक्सर भारी मन से लिए जाते हैं और एक भारी मन के साथ मैंने एक ऐसा ऐलान करने का फैसला किया जो मेरे जीवन का सबसे खतरनाक है। अपने देश के लिए 15 साल से भी अधिक समय तक cricket खेलने के बाद मुझे लगा कि यह बल्ला टांगने का सही समय है। इस दौरान मेरी मदद करने वाले सभी लोगों का शुक्रिया। आंध्र प्रदेश के खिलाफ बृहस्पतिवार से होने वाला रणजी मैच गौतम का अंतिम प्रतियोगी मैच होगा। अपने 11 मिनट लंबे वीडियो संदेश में उन्होंने कहा कि फिरोज शाह कोटला से शुरू किया था, यहीं से सफ़र खत्म होगा। गंभीर ने कहा कि 2014 ipl में तीन बार शून्य पर आउट होने के बाद जब भी मैं मैदान में खेलने के लिए उतरा तो अंदर से एक ही आवाज़ आई कि इट्स ओवर गौती। तो दोस्तों, अब हम बात करने वाले हैं Gautam gambhir के अब तक के सफ़र में कुछ यादगार लम्हे और उनके रिकॉर्ड्स के बारे में। तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय cricket मैच में पदार्पण करने की बात करें तो Gautam gambhir का वनडे cricket में पदार्पण अप्रैल 2003 में बांग्लादेश के खिलाफ ढाका में हुआ था और टी ट्वेंटी cricket की शुरुआत सितंबर 2007 में स्कॉटलैंड के खिलाफ डरबन में की थी और टेस्ट cricket में पदार्पण नवंबर 2004 में बनाम ऑस्ट्रेलिया मुंबई में किया था और इनके आखिरी मैचेस टेस्ट cricket में नवंबर 2016 बनाम इंग्लैंड राजकोट में किया था और आखिरी वनडे मैच जनवरी 2013 में इंग्लैंड के खिलाफ खेला था और आखिरी टी ट्वेंटी मैच दिसंबर 2012 में पाकिस्तान के खिलाफ अहमदाबाद में खेला था। Gautam gambhir के नाम एक शानदार रिकॉर्ड भी है। Gautam gambhir ने 2009 में टेस्ट cricket में लगातार पाँच शतक जड़े थे। इसके अलावा गंभीर ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने 300 से भी ज़्यादा run चार बार टेस्ट में बनाए थे। तो बात करते हैं Gautam gambhir के 2009 के सबसे सफलतम ईयर के बारे में। 2009 का साल Gautam gambhir के लिए बहुत ही यादगार रहा। 2008 तक गंभीर cricket के हर प्रारूप में टीम का हिस्सा बन गए थे। वर्ष 2009 में Gautam gambhir अपने पहले विदेश दौरे पर न्यूजीलैंड गए। भारत ने 41 साल बाद मेजबान टीम को उसी की सरजमी पर हराकर सीरीज जीती थी। इस जीत में गंभीर हीरो रहे थे। उन्होंने टेस्ट सीरीज में 445 run बनाए थे। इसी साल वह आईसीसी में सर्वश्रेष्ठ टेस्ट क्रिकेटर भी बने थे। Gautam gambhir ने अपने cricket करियर में दो विश्व कप जीते हैं और दोनों ही जीत में उन्होंने अहम भूमिका निभाई। 2007 टी ट्वेंटी विश्व कप में गंभीर सबसे ज़्यादा run बनाए थे। फाइनल में पाकिस्तान के खिलाफ उनकी चौवन गेंदों पर खेली गई 75 run की पारी के दम पर टीम इंडिया चैंपियन बनी थी। 2011 में हुए वनडे विश्व कप के फाइनल में भी दिल्ली के इस बल्लेबाज ने सत्तानवे run की पारी खेली और भारत चैंपियन बना। दोनों ही फाइनल में गौतम का स्कोर किसी भारतीय क्रिकेटर का सर्वोच्च स्कोर था।
अगर Gautam gambhir के करियर के ओवरऑल प्रदर्शन की बात करें तो टेस्ट मैचों में Gautam gambhir ने अट्ठावन मैच की 104 पारियों में चार हज़ार एक सौ चौवन run बनाए, जिसमें Gautam gambhir की सर्वश्रेष्ठ पारी 206 run की थी और इनका औसत इकतालीस पॉइंट नौ पाँच का था, जिसमें इन्होंने 22 अर्धशतक और 9 शतक
तथा वनडे में एक सौ सैंतालीस मैचों की।
एक सौ तैंतालीस पारियों में Gautam gambhir के नाम 5238 run हैं और उनकी सर्वश्रेष्ठ पारी 150 run नाबाद है और इनका औसत उनतालीस पॉइंट छः आठ का रहा, जिसमें इन्होंने 11 शतक के साथ 34 अर्धशतक भी लगाए। टी ट्वेंटी की सैंतीस मैच की 36 पारियों में Gautam gambhir के नाम 932 run दर्ज हैं, जिसमें इनका सर्वश्रेष्ठ पारी 75 run की है और औसत सत्ताईस पॉइंट चार एक का था। इसमें इन्होंने सात अर्धशतक लगाए। Gautam gambhir के ओवरऑल रनों की बात करें तो 10,324 run Gautam gambhir ने तीनों प्रारूपों के 242 मैचों में टीम इंडिया की ओर से बनाए हैं। तो कहीं ना कहीं Gautam gambhir के फैंस को ये खबर सुनकर जरूर झटका लगा होगा। और अगर आप भी हैं Gautam gambhir के फ़ैन तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए Cric Akash के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।